आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज के आज के इस वीडियो में हम आपको बहुत ही अच्छी न्यूज़ देने वाले हैं। एक एक नई वैकेंसी आई हुई है जिसका नाम है homegardbharti. तो homegardbharti आ गई है, चलिए उसके बारे में हम पूरी जानकारी आपको बताएंगे। उससे पहले वीडियो पर शुरू से लास्ट तक बन रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक करें, अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर करें। अगर आपने मेरे नए चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया, नए चैनल का नाम है व्लॉग का सफ़र, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर चेक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट
ये यहाँ पर हम आपको बताएंगे आज बहुत ही अच्छी न्यूज़ है ये। और ये देख लीजिए आप लोग स्क्रीन पर कि 19,000 होमगार्ड के पदों पर भर्ती उत्तर प्रदेश में जल्द हो, जल्द हो सकती है। ठीक है, चलिए पूरी जानकारी आपको देंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, भूलना बिल्कुल नहीं, ठीक है, आगे के अपडेट लेने के लिए। उत्तर प्रदेश में जल्द ही होमगार्ड के 19,000 पदों पर भर्ती कराए जाने का अनुमान लगाया जा रहा है। इसके लिए अगस्त सितंबर माह में आवेदन शुरू कराने का अनुमान लगाया जा रहा है। जैसे अगस्त चल ही रहा है, तो यदि अगर आप भी 10वीं पास कर चुके हैं और आपको भी सरकारी नौकरी की तलाश है तो आज हम आपको बताएंगे इसके बारे में, जिसका लंबे समय से युवाओं को इंतजार बना हुआ था। आपको बता दें कि इन दिनों उत्तर प्रदेश में हजारों सरकारी भर्ती, भर्ती पर पदों पर भर्तियां निकाली जा रही हैं। इसमें पुलिस, यूपी पुलिस, एसआई, राजस्व लेखपाल, स्वास्थ्य विभाग जैसे महत्वपूर्ण विभाग शामिल हैं। इन सभी विभागों के बाद यूपी में जल्द ही, ये देखिए अंत तक देखना तभी समझ में आएगी बात, ठीक है। ये देखिए, यूपी में जल्द ही होमगार्ड के 19,000 पदों पर भर्ती कराए जाने की बात सामने आ रही है। एक दैनिक अखबार में छपी रिपोर्ट की माने तो जल्द ही उत्तर प्रदेश होमगार्ड विभाग द्वारा 19,000 होमगार्ड पदों पर भर्ती भरे जाने के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। इसके लिए अगस्त सितंबर महीने के अंत तक आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी कर आवेदन की शुरुआत कर दी जाएगी। इसके अतिरिक्त अगर आप एक प्रतियोगी हैं तो चलिए यहाँ पर हम आपको बता देते हैं कि क्या है होगी न्यूनतम शैक्षिक योग्यता। इस भर्ती में आवेदन करने वाले उम्मीदवार को 10वीं पास होना चाहिए। इसके अलावा अन्य वांछनीय योग्यता के बारे में ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होने के बाद विस्तार से बता दिए जाएंगे। तो यहाँ पर कुछ और जानकारियाँ दी गई हैं। क्या हो सकती है आयु सीमा। उत्तर प्रदेश में होमगार्ड पदों पर भर्ती शुरू होने से अभ्यर्थी अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने न्यूनतम 18 वर्ष की आयु पूरी कर ली हो। इसके अलावा उम्र से एज लिमिट से जुड़ी अन्य जानकारी नोटिफिकेशन के बाद साझा की जाएगी। तो चयन प्रक्रिया देख लीजिए। तो चयन प्रक्रिया जो है ना, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में होमगार्ड भर्ती में उम्मीदवारों का चयन ऑफलाइन परीक्षा के आधार पर किया जाएगा, यानी कि ऑफलाइन परीक्षा होगी, ऑनलाइन नहीं। हालांकि अभी तक इस संबंध में कोई ऑफिशियल जानकारी सामने नहीं आई है।
छोटी सी वीडियो में छोटी सी अपडेट मैंने आपको दे दी है। जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होगा तो हम फिर से वीडियो बनाएंगे, फिर से आपको बताएंगे कि हाँ इस तारीख से आवेदन हो रहे हैं, आप आवेदन कर दीजिए। और जो आवेदन करना चाहते हैं इच्छुक उम्मीदवार, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि उस पर हम जल्द से जल्द वीडियो ला सकें। तो चलिए फिर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। हम आपको मिलेंगे अगली वीडियो में। Thanks for watching, thank you.